नमस्कार, आज के वीडियो में आपका स्वागत है। वैसे तो शेयर बाजार में volatility हमेशा देखने को मिलती है, लेकिन फिलहाल कोरोना वायरस की वजह से मार्केट में volatility काफी बढ़ गई है और अच्छे ट्रेडर्स को हमेशा इस तरह की volatility का फायदा जरूर उठाना चाहिए। मार्केट में इन्वेस्ट करते टाइम अच्छी लर्निंग्स के साथ अलर्ट रहते हुए इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि मार्केट में किए गए एक गलत इन्वेस्टमेंट से आपको भारी नुकसान हो सकता है। मार्केट में एंटर करने वाले बिगिनर्स को सबसे पहले Stock Market के बेसिक्स को सीखना चाहिए और फिर Investing शुरू करनी चाहिए। तो आज के इस वीडियो में हम आपको Stock Market फ्री में सीखने के कुछ बेहतरीन तरीकों के बारे में बताने जा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। स्टॉक ट्रेडिंग सीखने के लिए सबसे पहला और इम्पोर्टेंट स्टेप है demat account ओपन करना। demat account ओपन किए बिना आप इंडियन Stock Market में डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट शुरू नहीं कर सकते हैं। किसी स्टॉक ब्रोकर के साथ demat account ओपन करके आप उनके द्वारा प्रोवाइड किए गए टूल्स और रिसर्च का यूज कर सकते हैं, जो आपके इन्वेस्टमेंट को ईजी बना देते हैं। कुछ ब्रोकर्स अपने क्लाइंट्स को स्टॉक ट्रेडिंग सीखने में हेल्प करने के लिए वर्चुअल ट्रेडिंग टूल्स भी देते हैं, जिसे आप बिना रियल मनी इन्वेस्ट किए Stock Market को समझ सकते हैं। आप इंडिया के फास्टेस्ट ग्रोइंग ब्रोकरेज फर्म के साथ भी अपना demat account ओपन कर सकते हैं, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। दूसरा तरीका है किताबें पढ़ना। Book reading stock market trading के बारे में सीखने के सबसे सस्ते तरीकों में से एक है। आप Stock Market से रिलेटेड कोई भी टॉप सेलर बुक ले सकते हैं और इसे पढ़कर जान सकते हैं कि Stock Market कैसे काम करता है। बुक पढ़ने से आप उन चीजों को समझ सकते हैं जो एक बिगिनर के तौर पर आपको करनी चाहिए और कौन सी बातें आपको अवॉइड करनी चाहिए। किताबें पढ़ने के बारे में सबसे अच्छी बात यह है कि ये सस्ती होती हैं और आप कम से कम कॉस्ट पर शेयर बाजार के बारे में बहुत कुछ सीख जाते हैं। The Intelligent Investor, Beating the Street, A Random Walk Down Wall Street, Common Stocks and Uncommon Profit जैसी कुछ बेस्ट Stock Market बुक्स के साथ आप बुक रीडिंग शुरू कर सकते हैं। तीसरा तरीका है Stock Market से रिलेटेड ब्लॉग्स पढ़ना। बिजनेस वेबसाइट्स पर Stock Market से रिलेटेड ब्लॉग्स पढ़कर आप शेयर बाजार से जुड़ी नॉलेज हासिल कर सकते हैं। ये भी फ्री में Stock Market सीखने का एक शानदार तरीका है। बहुत सी पॉपुलर वेबसाइट्स और ब्लॉग पेजेस हैं जहां पर आप रेगुलरली विजिट करके लेटेस्ट ब्लॉग्स पढ़ सकते हैं। ये बिना किसी एक्स्ट्रा कॉस्ट के शेयर बाजार के बारे में सीखने का एक शानदार तरीका है। चौथा तरीका है एक मेंटोर सर्च करना। स्टॉक ट्रेडिंग को बेहतर तरीके से समझने के लिए आपको एक मेंटोर की जरूरत होगी। एक मेंटोर वो होता है जिसे शेयर बाजार की बेसिक और टेक्निकल समझ होती है। मॉडर्न टाइम्स में जरूरी नहीं है कि आपको हर मेंटोर को पे करना हो। आप चाहें तो हमारे main YouTube channel Convey by Finnovations में जाकर मिस्टर प्रसाद लेनवे से Stock Market की बेसिक और टेक्निकल नॉलेज गेन कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री। बहुत सी वीडियोस में मिस्टर प्रसाद ने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया है, जिससे आपको Stock Market से रिलेटेड बहुत कुछ बेहद कम टाइम में सीखने को मिल सकता है। पांचवा तरीका है सक्सेसफुल इन्वेस्टर्स के बारे में पढ़ा जाए।
सक्सेसफुल इन्वेस्टर्स की हिस्ट्री और सक्सेस स्टोरीज पढ़ना शुरू करें, जिससे आपको मार्केट में इन्वेस्टमेंट शुरू करने और मार्केट में बने रहने की इंस्पिरेशन मिलेगी। सक्सेसफुल इन्वेस्टर की कहानी हमें मार्केट में इन्वेस्ट करने का अच्छा तरीका सिखाती है। बिगिनर्स सक्सेसफुल इन्वेस्टर्स के एक्सपीरियंस से सीखकर अपनी Stock Market जर्नी में इसे अप्लाई कर सकते हैं। छठा तरीका है मार्केट को फॉलो करना। Stock Market सीखने का सबसे अच्छा तरीका बिजनेस वेबसाइट्स और चैनल्स के माध्यम से मार्केट को फॉलो करना है। बिजनेस वेबसाइट्स और चैनल्स को फॉलो करके आप उन इकोनॉमिक ट्रेंड्स और सेक्टर्स के बारे में जान सकते हैं जो अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। बिजनेस वेबसाइट्स, टीवी चैनल्स और यूट्यूब चैनल्स के माध्यम से मार्केट को फॉलो करके बिगिनर समझ सकते हैं और सीख सकते हैं कि किस टाइम पर कौन सा स्टॉक या सेक्टर ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट में उन्हें प्रॉफिट दे सकता है। सातवां तरीका है free stock market crash course. हम आपके लिए लेकर आए हैं free stock market crash course, जिसका नाम है बिगिनर्स टू एक्सपर्ट, जहां पर हम आपको आसान भाषा में Stock Market कंसेप्ट्स एग्जाम्पल के साथ एक्सप्लेन करते हैं। तो अगर आप finance बैकग्राउंड से नहीं हैं तब भी चिंता ना करें, क्योंकि ये सीरीज सभी के लिए है। इस सीरीज के एंड तक बताए गए सभी स्टेप्स को फॉलो करने पर आप Stock Market एक्सपर्ट बन सकते हैं, क्योंकि इस सीरीज में हम आपको प्रीमियम कंटेंट प्रोवाइड करने जा रहे हैं। ये सीरीज एक्सक्लूसिव हमारे मेन चैनल पर अवेलेबल है। इस पूरी सीरीज में आप बिल्कुल भी बोर फील नहीं करने वाले, क्योंकि हमने इसे इंटरेस्टिंग बनाने की पूरी कोशिश की है। Free stock market crash course series का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, जहां से आप हमारी फ्री सीरीज को चेकआउट कर सकते हैं। आठवां तरीका है छोटे अमाउंट से शुरू करना। मार्केट में सबसे अच्छा एक्सपीरियंस प्रैक्टिकल नॉलेज से गेन किया जा सकता है। Stock Market कैसे काम करता है ये जानने के लिए आप स्मॉल अमाउंट और क्वांटिटी के साथ मार्केट में ट्रेडिंग शुरू कर सकते हैं। स्मॉल ट्रेड्स के साथ आप उन गलतियों को समझ सकते हैं जो आप कर रहे हैं और जान सकते हैं कि आप कितना रिस्क बेयर कर सकते हैं। धीरे धीरे आप अमाउंट्स को बढ़ा सकते हैं। नौवां तरीका है Stock Market से रिलेटेड मूवीज को देखना। अपने आप को मोटिवेट रखने के लिए अपने घर से ही आप कुछ बेस्ट Stock Market मूवीज देख सकते हैं। Wolf of Wall Street, Boiler Room और इनसाइड जॉब कुछ ऐसी Stock Market मूवीज हैं जिन्हें देखकर आप खुद को मोटिवेट रख सकते हैं और Stock Market को समझ सकते हैं। दसवां तरीका है बाय करें और होल्ड करें। वॉरेन बफेट के अकॉर्डिंग Stock Market में इन्वेस्टमेंट के लिए एक सिंपल रूल है और वो है स्टॉक को बाय करना और उसे कई सालों के लिए होल्ड करना। वॉरेन बफेट लॉन्ग टाइम के लिए स्टॉक बाय करने की सलाह देते हैं, तो आप चाहें तो वॉरेन बफेट की इस एडवाइस को अपनाकर देख सकते हैं। तो ये थे कुछ ऐसे फ्री मेथड्स जिनका इस्तेमाल करके आप Stock Market में इन्वेस्टमेंट करना सीख सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर वीडियो से रिलेटेड कोई सवाल या डाउट है तो आप कमेंट्स करके हमसे पूछ सकते हैं। वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू।